हेलो दोस्तों, मैं माला। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? ढेर सारा काम मैं अपने गार्डन में कर रही हूँ, तो आइए आप लोग भी मेरे साथ और चलिए मेरे गार्डन में। और
बिना देर किए हुए फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। मेरा बहुत सारा अधूरा काम बचा था जिसे मैं अब पूरा कर रही हूँ। दशहरा, दीपावली, छठ के कारण मैं अपने गार्डन में टाइम नहीं दे पाई थी। ऑफिस भी खुल गया है तो मैं थोड़ा टाइम दे रही हूँ। जो मैं क्यारी आपको दिखाई थी पहले वीडियो भी मैं शेयर कर चुकी हूँ, उसे तोड़ी थी तो ईंट बच गया था, आधी मैं हटा दी और आधी इसी में रह गया था। देखिए इसमें से कितना जहरीला सांप निकला है। मैं जब आज ईंट हटा रही थी तो देखिए कितना बड़ा है और बहुत ही जहरीला है। मैं तो थोड़े से बच गई हूँ दोस्तों। अब इसे भगाने में नहीं बन रहा था तो इसे मारना ही पड़ा। यहाँ देखिए ईंट सभी को मैं इसी क्यारी को थोड़ा सा और चौड़ा कर रही हूँ, जिसमें दो पॉट आसानी से एडजस्ट हो जाए। जितने भी कंक्रीट बचे हैं उसे मैं दूसरे काम में लाऊँगी और जितने भी कचरे हैं उसे ज्योति हटा देगी, बाहर जा कर के फेंक देगी। यहाँ देखिए मैं चौला भी कर चुकी हूँ, एक ईंटा और थोड़ा सा चौला की हूँ। यहाँ देखिए ज्योति लगी है, रेत चाल रही है। इसे भी बड़ा अच्छा लगता है काम करना मेरे साथ, और मैं ही दो होती हूँ अपने गार्डन के काम में। तो यहाँ देखिए इधर से मैं चौला कर दी हूँ। जब भी हाथ खाली होता है तो वीडियो मैं शूट करती हूँ। अच्छे से दो पॉट एडजस्ट हो जाएगा इसमें। और यहाँ देखिए बालू बना रही है, मसाला बनाने में एक्सपर्ट हो गई है ज्योति। यहाँ मैं ऐसे ढलान कर रही हूँ कि टेरिस पे कम असर हो। पहले से तो मेरा टेरिस बिगड़ ही गया है, मैं आप लोगों को दिखा ही चुकी हूँ। इसके बाद मैं इस पे सोच रही हूँ ईंटा डाल करके और फिर पॉलीथीन डाल के मैं पॉट डालूँगी। इस तरह से पॉट रखूँगी नहीं दोस्तों, इस तरह से पॉट रखने पे फिर टेरिस पे असर पड़ेगा, इसलिए मैं इसे भी हटा करके अच्छे से एडजस्ट करूँगी। यहाँ देखिए जितने सारे मेरे बांस पड़े हैं उसे भी मैं यहाँ पे साइड में खड़ा करूँगी और नेट सभी को पीछे में बांधूँगी। पहले मैं बांध के रखी थी लेकिन अच्छे से ये बंधा हुआ नहीं है। देखिए कितना ज़्यादा गैप है, इन सभी को खोल के फिर से मैं इसे एडजस्ट करूँगी। बहुत बड़ा दुर्घटना मेरे साथ आज घटा था, इसलिए थोड़ा सा देखिए यहाँ इसे भी मैं ढलान कर दी हूँ दोस्तों बांस का। दो तीन दिनों से काम में लगी हूँ। ये चौला हो गया और देखिए ज्योति जाल बुन रही है। <laughs> बहुत अच्छा लगता है इससे काम करना। गार्डन में फूल जो खिलता है तो इसे भी बहुत खुशी होती है और मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। देखिए सभी पॉट को मैं उस पे से हटा दी हूँ, पूरा वो जो जगह था पूरा चौला भी हो चुका है। अब नेट लग जाने के बाद फिर मैं इसे वैसे ही एडजस्ट कर दूँगी, जैसे जैसे टाइम मिलेगा दोस्तों मैं इस पे काम करूँगी।
और गार्डन में काम करना तो बहुत ही अच्छा लगता है। हमारे यहाँ परसलिन अभी भी खिल रहा है। ढेर सारा प्लांट अभी लगाना है मुझे विंटर का। टाइम के अभाव के कारण मैं अभी लगा नहीं पाई हूँ। देख दोस्तों, यहाँ देखिए इंच ये प्लांट है और इसे मैं मिट्टी से हटा दी हूँ। इसी तरह ये रखा हुआ है और देखिए कितना बूसी हो गया है ये। यहाँ टेरिस पूरी तरह से खाली हो गया है, पूरा नेट भी लग गया है दोस्तों। तो मैं इसी तरह से पॉट को एडजस्ट करने वाली हूँ दोस्तों। Okay, bye bye, happy gardening.